Hey everybody, I am doctor Gargi Singh और मैं neet के लिए बायोलॉजी पढ़ाती हूँ। तो अभी भी मुझे पता है बायो में एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन चल रहा है बच्चों को कि मेरे पास पुरानी NCERT है, मुझे क्या छोड़ना है, मुझे क्या नया पढ़ना है। मेरे पास नई NCERT है, मुझे पुरानी NCERT में से क्या चीज़ है जो पढ़नी है और क्या चीज़ ऐसी है जो मुझे बिल्कुल एक्स्ट्रा पढ़नी है जो ना तो नई में है ना पुरानी में है। I know. तो this session, in this session I am going to cover everything. देखो बच्चे, ये सेशन मैंने तीन पार्ट्स में डिवाइड करा है। एक पार्ट होगा नई एनसी नई NCERT वाले बच्चों के लिए, एक पार्ट होगा पुरानी NCERT वाले बच्चों के लिए और एक पार्ट होगा दोनों के लिए। मतलब अगर आप अभी भी कंफ्यूज हैं कि अगर आपके पास old NCERT और आपको पता नहीं चल रहा है कि कौन से चैप्टर्स हैं जो मुझे Skip करने चाहिए, कौन से टॉपिक्स हैं जो Skip करने चाहिए, आउट ऑफ NCERT क्या है जो कवर करना चाहिए और नई NCERT में से क्या कवर करना चाहिए, ठीक है। Then दूसरा जो इस वीडियो का पार्ट होगा that will be for new NCERT kids, ठीक है, जिनके पास नई NCERT है कि भाई कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो मैं पुरानी NCERT से कवर करूं और कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो ना तो पुरानी में है ना नई में है, तो मुझे बिल्कुल ही एकदम अलग नए हैं हम सबके लिए, वो मुझे कवर करने हैं। सो let's get started, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करने का। तो देखो, सबसे पहले अगर आपके पास पुरानी NCERT है, पहले मैं पुरानी NCERT को कवर कर रही हूँ, there will be no confusion. तो पहले जो पार्ट है that will be for पुरानी NCERT वाले बच्चे। अगर आपके पास पुरानी NCERT है ना बच्चों, तो ये वाले टॉपिक्स हैं जो आप Skip करेंगे, ठीक है, ये वाले टॉपिक्स हैं जो आप Skip करेंगे, या चैप्टर भी मैंने पूरा लिखा हुआ है। देखो जैसे कि लिविंग वर्ल्ड में आप टेक्सोनॉमिक एड्स नहीं करेंगे, ठीक है, you will skip these topics. Plant kingdom में आप एंजियोस्पर्म का पार्ट Skip करेंगे, सिर्फ एंजियोस्पर्म का पार्ट, बाकी पूरा चैप्टर आपको करना है। लिविंग वर्ल्ड में भी सिर्फ और सिर्फ टेक्सोनॉमिक एड्स नहीं करनी, बाकी पूरा चैप्टर आपको करना है, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चे जो एक मेजर पार्ट है ना, पीछे इस लाइफ साइकिल दिया हुआ है, alternation of generation, that you have to do, that you have to do. Although आपका जो सिलेबस है उसमें ऐसे लिखा हुआ है, लेकिन यार जब आप sexual reproduction in flowering plant करते हो तो उसमें ये कॉन्सेप्ट लगता है, तो आपको वो करना है, इसलिए मैंने सिर्फ और सिर्फ एंजियोस्पर्म लिखा है कि आप नहीं करेंगे। स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन में आप अर्थवॉर्म नहीं करेंगे, फ्रॉग कॉकरोच करना है, टिश्यू भी पूरा करना है, पूरा चैप्टर है, बस अर्थवॉर्म नहीं करना है, ठीक है जी। एनाटमी में अगर मैं बात करूं तो सेकेंडरी ग्रोथ के बाद जो भी चीज़ है आप नहीं करेंगे, चाहे वो कैम्बियम की बात कर रहे हैं, सैपवुड हार्टवुड की बात कर रहे हैं, बार्क की बात कर रहे हैं, सेकेंडरी ग्रोथ इन रूट की बात कर रहे हैं, that is that is not required. Biomolecule में अगर मैं बात करूं तो concept of metabolism living state, ठीक है, ये आप Skip करेंगे, ये अब आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है। लेकिन बच्चे एक चीज, एक बड़ी इंपॉर्टेंट सी चीज है जो आपको नई NCERT में दी हुई है, अपडेट हुआ है, that is biological classification से। वहां पे ना पहले वायरस नाम किसने दिया था, बोलते थे हम लुई पाश्चर ने दिया था, now they have changed it. अब वो क्या बोल रहे हैं कि नहीं जी ये तो एम डब्ल्यू विजरीनेक ने दिया था। तो that is something जो पुरानी NCERT वाले बच्चों को अपडेट करना है।
अदरवाइज अभी तक जो चैप्टर बाकी के बीच बीच में जिनका नाम मैंने लिया वो दे आर सेम, ठीक है, वो सेम है, उनमें कोई चेंजेस नहीं है, नई हो या पुरानी हो। मैं सिर्फ आपको वो वाली चीजें बता रही हूँ जो आपको Skip कर देनी है, so that there is no confusion, ठीक है। चलो आ जाओ, ट्रांसपोर्ट इन प्लांट पूरा चैप्टर आप Skip कर सकते हैं, लेकिन यहां से हम दो कॉन्सेप्ट करेंगे, एक है ऑस्मोसिस, एक है types of transport, that is active and passive. Why? Because जब हम cell the unit of life पढ़ते हैं तो हम वहां पे ट्रांसपोर्ट की बात करते हैं और तब हमें समझ में नहीं आएगा अगर नहीं पढ़ा तो। तो this is important. Okay, mineral nutrition पूरा चैप्टर उड़ा दीजिए। प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, आप बच्चे यहाँ पे फोटो पीरियडिज्म नहीं करेंगे, वर्नलाइजेशन नहीं करेंगे और सीड डॉर्मेंसी नहीं करेंगे, अदरवाइज पूरा चैप्टर इज देयर। मैंने सिर्फ वो टॉपिक लिखे हैं जो आपको नहीं करने हैं। डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन पूरा चैप्टर उड़ चुका है। न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन की बात करूँ तो जो लास्ट वाला पार्ट है ना हमारा, reflex arc, reflex action, sense organs, eye, ear, जो तुम पहले पढ़ते थे, ये सब भी अब आपका पार्ट नहीं, आपको पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्वेश्चन नहीं आएगा, डरना मत। अब ऐसा हो गया तो ये हो गया तो, अगर ऐसा हो गया तो वो यार वो जो ऑप्शन वाला सेक्शन भी आता है उसमें आएगा, वहां पे तुम्हारे पास ऑप्शन होता है, मत करना वो क्वेश्चन, वैसे तो नहीं आएगा, अगर आ गया like if there are one percent chance तो उधर आएगा, ठीक है, वैसे आएगा नहीं। ऑल राइट, तो अगर हम बात करें ट्वेल्थ की, ठीक है, ओल्ड एनसीईआरटी वाले बच्चे जो हैं उनमें अगर ट्वेल्थ के चैप्टर्स की बात करें तो रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म चैप्टर खत्म है पूरा। लेकिन बच्चे मैं बोलूंगी आपको कि यहाँ से आप ये कॉन्सेप्ट जरूर करिएगा जहां पे डाइशियस मोनोशियस की बात करी हुई है, जहां पे डायग्राम देके बताया हुआ है कि ये डाइशियस है, ये मोनोशियस है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, वो आप Skip मत करना, ये आपको करना है, ठीक है। स्ट्रैटेजीज वाला चैप्टर पूरा उड़ चुका है, लेकिन इसका ये वाला पार्ट अब बायोटेक्नोलॉजी एप्लीकेशंस में जा चुका है, तो हमें टिश्यू कल्चर भी करना है, micro propagation, somatic hybridization, meristems culture, ये सब करना है हमें, ठीक है, आपको Skip नहीं करना है, ये आपको करना है। अब अगर मैं इकोसिस्टम की बात करूं तो इकोलॉजिकल सक्सेशन अब आपके सिलेबस में नहीं है, न्यूट्रिएंट साइक्लिंग नहीं है, इकोसिस्टम सर्विसेज नहीं है, एनवायरमेंटल इश्यूज पूरा का पूरा चैप्टर जा चुका है, ठीक है। तो ये मैंने अभी ओल्ड एनसीईआरटी कवर करी है, जिन बच्चों के पास ओल्ड एनसीईआरटी है वो इस तरह से फॉलो करने वाले हैं। अगर किसी बच्चे के पास नई एनसीईआरटी है, बहुत सारे बच्चे जिनके पास नई एनसीईआरटी है तो वो क्या करे, उनको कौन से टॉपिक्स हैं जो ओल्ड एनसीईआरटी से कवर करने हैं। और बच्चे अब घबराना मत कि मेरे पास तो ओल्ड एनसीईआरटी नहीं है तो क्या करें, you just stay connected with me, you will get each and every notes, आपको सब कुछ मिलेगा मेरे टेलीग्राम पे, that is T dot M E slash doctor Gargi Singh. यहाँ पे बच्चे आपको हर एक चीज मिलने वाली है, हर एक चीज मिलने वाली है, तो अब डरना मत, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करना पड़ेगा लिविंग वर्ल्ड में what is living from old NCERT. Plant kingdom में बच्चे life cycle, alternation of generation, एक बार जरूर देख के जाना, ठीक है। तो ये आपको करना होगा फ्रॉम ओल्ड एनसीईआरटी। मॉर्फोलॉजी में modification of root, stem and leaves and सारी की सारी family, minded all the families. ऐसा नहीं है कि नहीं एनसीईआरटी में सिर्फ एक फैमिली दी है सोलेनेसी तो हम सिर्फ वही करेंगे, नहीं, आपको सारी फैमिलीज करनी है जो पुरानी एनसीईआरटी में दी हुई है। और मैं अब एक्स्ट्रा टॉपिक्स की भी बात करूंगी, लेकिन अभी मैं ये बात कर रही हूँ कि जिसके पास नई एनसीईआरटी है वो पुरानी में से क्या क्या पढ़ेगा। स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन में एनिमल टिश्यू आप पढ़ेंगे, ये आपके सिलेबस में दिया हुआ है, आपको पढ़ना पड़ेगा, पुरानी एनसीईआरटी से मिलेगा ये। एनाटॉमी में प्लांट टिश्यू आपको पढ़ना, चाहे वो सिंपल हो, चाहे वो कॉम्प्लेक्स हो, एंड चाहे वो मेरिस्टेमेटिक हो और चाहे वो परमानेंट हो, सारा का सारा टिश्यू आपको कवर करना है। ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स में आपको पुरानी एनसीईआरटी से osmosis, active and passive transport पढ़ना है। ऑर्गेनिजम्स एंड पॉपुलेशन में आपका चैप्टर तो सीधा पॉपुलेशन से शुरू हो गया नई एनसीईआरटी में, लेकिन बच्चे आपको ऑर्गेनिज्म एंड एनवायरनमेंट भी करना है, एडेप्टेशन भी करना है, मतलब पूरा का पूरा चैप्टर आपको किसके अकॉर्डिंग करना है, पुरानी एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग करना है, क्योंकि नई एनसीईआरटी में ये वाले पार्ट, आगे वाले पार्ट मिसिंग है, लेकिन हमें करना है। रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म, ठीक है, डाइशियस, मोनोशियस, उसके एग्जांपल्स एंड डायग्राम्स आपको कहाँ से करने हैं, पुरानी एनसीईआरटी से करने हैं। अब I think थोड़ा क्लियर हो गया होगा कि नई एनसीईआरटी किसी के पास है तो उसको पुरानी में से क्या करना है, जिसके पास पुरानी एनसीईआरटी है उसको कौन सी चीजें Skip करनी है। ओके, now the topics जो यार दोनों बच्चों के लिए, पुरानी एनसीईआरटी वाले भी और नई वाले भी, ये वाले टॉपिक ना तो पुरानी में दिए ना नई में दिए, तो ये सबको करने हैं। ये बच्चे आउट ऑफ एनसीईआरटी वाले टॉपिक्स हैं। डेंगी, ये क्या हुआ, ये क्या हुआ मैम, देखिए dengue, chikungunya, plant families, Malvaceae, Cruciferae, Leguminosae, Compositae, Gramineae. वैसे तुम्हें एक बात बताऊं, क्रूसीफेरी, लेग्यूमिनोसी तो ऑलरेडी पुरानी एनसीईआरटी में है, this is a part of old NCERT, ठीक है, ये ओल्ड एनसीईआरटी में दी हुई, लेकिन थोड़ी सी स्कैटर्ड है, तो उसको थोड़ा सा you know आपको बहुत तरीके से पढ़ाने की बड़ी ज़रूरत है। लेकिन बच्चे मैंने सारी चीज़ें कवर करी है, मैंने सब कुछ पढ़ाया हुआ है। आपको अगर लगता है हाय हाय क्या होगा, तो बस आपको लिखना है डॉक्टर Gargi Singh डेंगी चिकनगुनिया, <laughs> कितना अजीब लग रहा है ना। Plant families, doctor Gargi Singh new plant families, ठीक है, न्यू डार्विनिज्म, कैम पाथवे, ये सब आपको नई चीज़ें हैं जो दोनों में नहीं दी हुई हैं, लेकिन अपन को करनी है। कैम पाथवे तो मैं जब फोटोसिंथेसिस पढ़ाती हूँ तो ये पढ़ाती ही पढ़ाती हूँ, तो आपको कोई फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। न्यू डार्विनिज्म भी मैंने कवर करा है ऑफ एवोल्यूशन, ठीक है जी। चलो तो ये बात हो गई। अब बच्चे एक और बढ़िया सी बात ये हो जाए कि ए, ना, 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 इससे पहले एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की बेटा जी, हमारा शुरू हो चुका है थर्टी डेज बायो का क्रैश कोर्स, ठीक है, और उसमें आपकी पहली क्लास होने वाली है कल, कितने बजे, नाइन ए एम। कौन सा चैप्टर हम करने वाले हैं, कौन सा चैप्टर या कौन सी यूनिट हम करने वाले हैं, plant physiology and the chapter is photosynthesis. तो उसका लिंक मैंने दे दिया है कमेंट में, हर एक बच्चा जाएगा उस लिंक को क्लिक करेगा और सेशन को लाइक करके आएगा, क्योंकि मैं आपको एक बात बताती हूँ कि प्लांट फिजियोलॉजी हो या फिर you know आपका बायोलॉजी का कोई भी चैप्टर हो, क्योंकि प्लांट फिजियोलॉजी शुरू कर रही हूँ ना मैं, इसलिए प्लांट फिजियोलॉजी, I can assure you one thing, जब आप मेरे साथ पढ़ेंगे ना, आपको एक डीपर लेवल अंडरस्टैंडिंग होगी NCERT की, क्योंकि हम इसको करने वाले हैं NCERT line to line. Because बच्चे I know अभी भी देयर आर मैक्सिमम किड्स ऐसे हैं जो अभी भी बिल्कुल कॉन्फिडेंस नहीं है कि हमें NCERT से कोई भी क्वेश्चन पूछ लो हम उसका आंसर सही देंगे, नहीं। सो, अभी भी कमी है और ये लास्ट टाइम तुम सोच लो कि इस तरीके से प्लांट फिजियोलॉजी तुम करोगे लास्ट टाइम, जहाँ पे एक एक चीज कवर होगी, जहाँ पे मैं आपको NCERT के you know आपको पैराग्राफ लाइंस पढ़ा के ये भी बताऊंगी कि यहाँ से ऐसा क्वेश्चन बन सकता है। सो मस्ट अटेंड है बच्चे, मस्ट अटेंड है, सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये जरूर आपको अटेंड करना है। अगर आप चाहते हो कि भाई मेरा बायो में 360 में 360 का वो जो एकदम परफेक्ट स्कोर है वो बन जाए, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो I will be waiting for you all, ठीक है। और बड़ी इंपॉर्टेंट एक और बात है कि आपको 7 दिन का अनलिमिटेड एक्सेस मिल रहा है Unacademy के सब्सक्रिप्शन का। कुछ भी चीज़ हो, हमारी लाइव या रिकॉर्डेड क्लास हो, हमारे क्वेश्चंस हो, हमारे नोट्स हो, everything is available to you for 7 days. लेकिन बच्चे 15 के बाद ये खत्म हो जाएगा और इसका लिंक मैंने पिन करवा दिया है कमेंट्स में, उस लिंक को क्लिक करेंगे तो आपका ये ट्रायल एक्टिवेट हो जाएगा, जहां पे आप मेरे बैचेस जाके देख सकते हैं, जैसे कि Antim Prahar बैच है which is again a crash course for 2024 के बच्चे के लिए, लेकिन यहाँ पे without any distraction the content is supreme, the questions are so many questions and all questions like supreme questions, ये कंटेंट आपको मिलेगा। अगर मैं बात करूं कि जो अगर कोई बच्चा 25 के लिए तैयारी कर रहा है तो वो भी जाके प्रगति बैच देख सकता है, या मेरी जो ऑलरेडी रिकॉर्डेड क्लासेस है वो भी देख सकता है। हर एक चीज़ आपके लिए अवेलेबल, अवेलेबल है, जैसे कि नीव बैच है 26 के लिए। और बच्चे स्कॉलरशिप टेस्ट भी आपको ज़रूर देना है, इसका लिंक भी मैं कमेंट में डलवा दूंगी, ठीक है। यार इतने अच्छे अच्छे आपको प्राइज मिलेंगे, और अगर तुम्हारा बहुत बढ़िया you know rank आया तो आपको स्कॉलरशिप मिल जाएगा, आपको क्या पता 90% ऑफ हो जाए सब्सक्रिप्शन पे, है ना, बुरी बात थोड़ा ना, इजी सा पेपर होता है ये, रजिस्टर कराओ इसमें, एनरोल कराओ इसमें और दो। तो सबसे ज़रूरी चीज़ कि इस सेशन को लाइक करना है, ठीक है, क्योंकि मैंने बहुत ही सिंप्लीफाई वे में आपको सब कुछ बता दिया। एंड दूसरी बात कि भाई जो कल सेशन होने वाला 9 बजे का एकदम धांसू, उसको भी लाइक करके जाना है, क्योंकि मुझे आपकी एनर्जी देखनी है। आपकी एनर्जी जब मेरी एनर्जी के साथ मिलती है ना तो मतलब बढ़िया बात बन जाती है, है ना बच्चों। So this is going to be the ultimate crash course of biology which starts tomorrow. I'll see you there. Bye. Take care.